जब भी आप हिपपो को ऐसे करते देखो तो जल्दी वहाँ से भाग जाओ वरना ये अपनी फूप से तुम्हें भी गंदा कर देगा दरसल जब भी हिपपो को हलका होना होता है तो वो अपनी फूप को पूच से ऐसे दूर तक फेकता है ताकि female hippo उस पर फिदा हो सके जो hippo सबसे जादा दूर तक अपनी फूप को फेक सकता है female hippo उस पर तुरंद फिदा हो जाएगी क्योंकि ऐसे female hippo को लगता है कि वो बहुत ताकतवर और जोसीला है